हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? DevBhoomi EDUCATION POINT में आपका स्वागत है साथियों एक बार फिर से। तो UTET का जो है हमारा यहाँ पर चल रहा है आजकल, तो UTET के लिए हम यहाँ पर आप लोगों को सेट देकर लेकर आ रहे हैं। आज जो है पर्यावरण का मॉडल पेपर है। इससे पहले भी हमने जो है EVS के बहुत सारे मॉडल पेपर अपने चैनल पर दिए हैं दोस्तों, ठीक है। आप हमारे प्लेलिस्ट में जाएंगे ना, चैनल जैसे ही खोलेंगे आप तो प्ले लिस्ट में जा करके आप वहाँ पर चेक करना। नंबर एक तो आप इसमें ये चेक करना कि PREVIOUS YEAR PAPERS लिखा होगा, दूसरी प्लेलिस्ट बनी होगी UTET एंड CTET वाली, और तीसरी बनी होगी मॉडल पेपर, और इस प्रकार से EVS की भी अलग से प्लेलिस्ट बनी है। तो आप वहां पर जाएंगे, आपको जो भी UTET के लिए मटेरियल चाहिए आप हमारी चैनल में प्लेलिस्ट में जा करके वहां से देख सकते हैं। ये तो रही एक बात, ठीक है। अब मैं आपसे और जो बात है वो बताता हूँ आपको। इस सेट में हम 30 क्वेश्चन आपको आज देने वाले हैं, ठीक है। नंबर एक तो हम 30 क्वेश्चन देंगे, दूसरा उसके बाद हम इसमें आपको देने वाले हैं दोस्तों इम्पोर्टेंट जो EVS से संबंधित जो दिवस होते हैं ना, जो एग्जाम में आने की संभावना होती है। 30 क्वेश्चन के बाद हम उन क्वेश्चंस को आप लोगों को देने वाले बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, मतलब डेज हैं, तो बहुत सारे लगभग 20 से 30 हम आपको वो डेज, इंपॉर्टेंट डेज बताने वाले हैं जिनके एग्जाम में आने की संभावना रहती है। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, जीवों तथा पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन क्या कहलाता है? ठीक है, तो भैया पारिस्थितिकी कहलाता है, जीवों तथा पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन, ठीक है। बात बात करते हैं, भारत के निम्न स्थानों में से कौन सा स्थान मैंग्रोव वनस्पति के लिए प्रसिद्ध है? मैंग्रोव वनस्पति के लिए दोस्तों सुंदरबन प्रसिद्ध है, ठीक है। सुंदरबन ऑप्शन सी यहाँ पर ठीक होता है। आगे देखते हैं किस राज्य में वन सर्वाधिक क्षेत्र है, ठीक है। वन का सर्वाधिक क्षेत्र जो है किस राज्य में है? तो दोस्तों आपको सभी को पता होगा ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है। ये ये क्वेश्चन जो है न जाने कितनी बार आ चुका है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे है वन के पारिस्थितिक तंत्र में कवक को किस समूह में रखा जाता है, ठीक है। जो कवक होते हैं, जो फंगस होते हैं, उनको किस समूह में रखेंगे आप, किस में? वन के पारिस्थितिक तंत्र में। जो कवक होते हैं दोस्तों वो क्या होते हैं, अपघटनकर्ता होते हैं, ठीक है, अपघटनकर्ता होते हैं। जो भी सड़ी गली चीजें होती है ना, ये कवक क्या होता है उन पर ही उगते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा जहां पर भी जो भी सड़ी गली चीजें होंगी उन पर ही क्या होता है, ये कवक उगते हैं। तो इसीलिए आप क्या रखेंगे, इनको कहाँ पर रखेंगे, अपघटनकर्ता में रखने वाले हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं। चलो भाई ठीक है, चलिए एक मिनट मैं जरा इसको करता हूँ। हाँ ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर 5 है। तो किस राज्य में वन का सर्वाधिक क्षेत्र है? ठीक है, तो मध्य प्रदेश। ये क्वेश्चन जो है दूसरे तरीके से एक बार पूछा जा चुका था, फिर से थोड़ा सा रिपीट हो गया है। पारिस्थितिक तंत्र के जैविक और अजैविक घटकों को कौन जोड़ते हैं? आप जानते हैं जैविक घटक कौन से हैं और अजैविक घटक कौन से हैं, ठीक है। अगर आपको नहीं पता तो कमेंट करके बताएं आप, ठीक है। मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको डिटेल में चर्चा करूंगा। लेकिन जहां पर आप हैं यहाँ पर मैं समझता हूं कि आपको जैविक घटक और अजैविक घटक, इन दोनों के बारे में डिटेल से पता होगा, ठीक है। चलिए, तो जैविक घटक और इनके बीच में जो है अकार्बनिक पदार्थ होते हैं, ठीक है ना, अकार्बनिक पदार्थ। नेक्स्ट है वन के पारिस्थितिक तंत्र में कवक को किस समूह में, दोस्तों थोड़ा रिपीट हो गए हैं क्वेश्चन क्योंकि जल्दीबाजी में पेपर कल रात मैंने इसको साढ़े बारह एक बजे के टाइम पे ये सेट बनाया है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम से ध्यान रखूंगा। तो यहाँ पर ये भी रिपीट हुआ है, ठीक है। किस राज्य में वन का सर्वाधिक क्षेत्रफल, ये तीन क्वेश्चन जो है रिपीट हो गए थे, ठीक है, तो कोई बात नहीं, हम जो है नेक्स्ट में इसको हम ठीक करेंगे। बात करते हैं कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है, ये क्वेश्चन जो है UTET CTET में कई बार आ चुका है। तो कृत्रिम मतलब जो खुद बनाया जाता है, ठीक है, तो खेत जो है आपका खुद का बनाया हुआ है, तो यहाँ पर एक आप क्या करते हैं, कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण ये होता है, ठीक है ना। चलिए, ठीक है, तो उसके बाद बात करते हैं इसमें आगे, आ, तो सुनामी का क्या कारण है, ठीक है, अगला क्वेश्चन है इसमें सुनामी का क्या कारण है, ठीक है। तो सुनामी के क्या कारण हो सकते हैं दोस्तों, आपको पता होना चाहिए इसके बारे में, ठीक है। सुनामी के क्या कारण हो सकते हैं, देखिए आप इसमें आ, जो है बहुत गर्म समुद्री जलधाराएं या मछलियों का बहुत बड़ा समूह, पिघलता हुआ ग्लेशियर या समुद्र तल में भूकंप। तो जाहिर सी बात है भैया, इसका सीधे सुनामी किसकी वजह से, समुद्र तल में भूकंप आता है तो उसकी वजह से क्या आता है, सुनामी आती है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं पारिस प्राकृतिक पारितंत्र पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है। तो प्राकृतिक जो खुद जो है बना हुआ है, तो खुद क्या होती है, झील होगा, खेत होगा, बांध होगा या फिर पार्क होगा, ठीक है। तो खुद जो है ये झील जो है खुद का होता है, ये आपका कृत्रिम में आता है, बांध कृत्रिम में आ जाएगा, पार्क भी कृत्रिम में आ जाएगा, जिसको क्या करता है इंसान खुद बनाता है, लेकिन झील इसमें से नेचुरल वाला हो जाएगा, ठीक है ना। बात करते हैं दक्षिण भारत की गंगा किसे कहते हैं, ये भी जो है पहले क्वेश्चन आया हुआ है, ध्यान रखना इन चीज़ों को, ठीक है। दक्षिण भारत की गंगा गोदावरी को कहते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करेंगे आगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों, ये है एम्स्टर्डम में, ठीक है, एम्स्टर्डम में है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में सम्मिलित गैस कौन सी है। दोस्तों प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ठीक है ना।
और आप देखिए कभी-कभी क्या होता है उसका फॉर्मूला भी पूछ लेता है, तो आप क्या करेंगे उसका फॉर्मूला भी देख लेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आया हुआ है, मैं आपको बता रहा हूँ, जितने भी क्वेश्चन यहाँ पर दे रहा हूँ ये पहले क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है, इसलिए हम अपने पेपर में इनको ले रहे हैं, वरना हम इनको नहीं लेते साथियों, है ना। पौधे का रसोई घर किसे कहा जाता है? विज्ञान में भी आता है, तो पौधे का रसोई घर या रसोई घर में क्या काम होता है? खाना बनने का काम होता है, ठीक है। खाना बनने का काम किस में होता है? पत्ती में होता है दोस्तों, है ना। प्रकाश संश्लेषण जो होता है, जो फोटोसिंथेसिस होता है, तो वो कहाँ पर होता है? फोटोसिंथेसिस की जो प्रोसेस होती है वो प्लांट्स के लीव्स में होती है, ठीक है। तो वहाँ पर इन्हीं को क्या कहा जाता है? रसोई घर कहा जाता है। अगर पाव, पावर हाउस बोलता तो फिर क्या आ जाता भाई? माइटोकॉन्ड्रिया इसमें आ, आ जाता, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया आ जाता। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिक तंत्र के पादपों और प्राणियों के पारस्परिक संबंधों का आधार क्या है? ठीक है, तो ये पोषण संबंध है। पारिस्थितिक तंत्र में पादपों और जो प्राणी हैं, ठीक है, पौधे हैं और प्राणी हैं, उनके बीच जो पारस्परिक संबंध है उसका बेस क्या है? हम पौधों पर किस लिए निर्भर रहते हैं, ठीक है, किसके लिए निर्भर रहते हैं? पोषण के लिए, भोजन के लिए निर्भर रहते हैं, और तो हमें कोई काम नहीं है, ठीक है ना, तो इसीलिए हम यहाँ पर इन, इन पर निर्भर रहते हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यूट्यूब का मैंने लिंक दिया है, ये पीडीएफ आप दूसरे को भी शेयर कर सकते हैं और वहां पर देख सकते हैं। दोस्तों समार्जक उपभोक्ता यानी जिसको स्क्वेंजिंग स्क्वेंजिंग कंज्यूमर्स बोला जाता है, तो वो कौन से श्रेणी में आते हैं? आप देखेंगे यहाँ पर जो साफ सफाई का काम करते हैं बेसिकली, तो वो किस में आते हैं? जैसे गिद्ध है, ठीक है, गिद्ध वगैरह भी किस में आते हैं? इसी में आते हैं ना। तो यहाँ पर जो दीमक है, ये मेढक, छिपकली और सांप, ये तो नहीं आते, लेकिन दीमक इसके अंतर्गत आते हैं। बात करेंगे आगे, विश्व का सर्वाधिक प्रसिद्ध कीटनाशक कौन सा है? विश्व का सबसे प्रसिद्ध कीटनाशक दोस्तों ये क्या है? डीडीटी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। भारत के निम्न स्थानों में कौन सा स्थान मैंग्रोव वनस्पति के लिए प्रसिद्ध है? बेहद महत्वपूर्ण है, तो मैंग्रोव के लिए सुंदरवन, ठीक है। आगे देखते हैं, प्रकाशीय ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में कौन बदलते हैं? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। प्रकाशीय ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलने का काम करते हैं प्लांट्स करते हैं, ठीक है, तो यानी कि हरे पादप करेंगे। अब देखिए प्रकाशीय ऊर्जा यानी कि सूर्य से ये रोशनी लेकर के फोटोसिंथेसिस करते हैं, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण करते हैं, और प्रकाश संश्लेषण करके क्या होता है दोस्तों, प्रकाश संश्लेषण करके ये उस ऊर्जा को क्या बदलते हैं, केमिकल एनर्जी में बदल देते हैं, ठीक है, केमिकल एनर्जी में बदल देते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के सॉरी शाकाहारी प्राणी क्या कहलाते हैं? देखिए आपने फूड चैन पढ़ी होगी ना, जिसको खाद्य जाल बोलते हैं या सॉरी खाद्य श्रृंखला बोलते हैं। अनेक खाद्य श्रृंखलाएं मिलकर के क्या बनाती है, फूड चैन बनाती है, ठीक है। तो सॉरी फूड वेब बनाती हैं, फूड वेब यानी कि खाद्य जाल बनाती हैं। तो यहाँ पर देखने वाली बात ये रहेगी कि आप इसमें क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या जा रहा है, तो ये पूछ रहा है कि जो शाकाहारी प्राणी होते हैं वो क्या होते हैं, ठीक है। शाकाहारी यानी कि जो केवल किसको खाते हैं, प्लांट्स को खाते हैं। जो प्लांट्स को खाते हैं वो क्या होंगे दोस्तों, प्रथम उपभोक्ता होंगे। प्रथम उपभोक्ता के पहले सीधे फिर क्या आ जाते हैं, उत्पादक आ जाते हैं। तो यानी कि ग्रीन प्लांट क्या होंगे, ग्रीन प्लांट उत्पादक होंगे, लेकिन जो शाकाहारी होंगे, जो शाक मतलब प्लांट्स को ही खाते हैं केवल, उनको क्या कहेंगे, उनको कहेंगे प्राथमिक उपभोक्ता, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक होगा। ठीक, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के कुल क्षेत्रफल में वनों का कितना क्षेत्रफल है? दोस्तों 21% क्षेत्रफल है वनों का, ठीक है। भारत के कुल क्षेत्रफल की बात करेंगे। जैव भार के, जैव भार में कौन सम्मिलित होते हैं? तो जैव भार में दोस्तों उत्पादक भी होते हैं, उपभोक्ता भी होते हैं और अपघटक भी होते हैं, यानी कि समस्त जीव जो है क्या होते हैं इसके, इसमें सम्मिलित होते हैं। आगे बढ़ेंगे, पर्यावरण का संतुलन बनाए रखने के लिए वनांतर्गत क्षेत्रफल कितना होता है? ठीक है, तो क्षेत्रफल वनांतर्गत होता है तैंतीस परसेंट, ठीक है, पर्यावरण को संतुलन बनाए रखने के लिए। सदाबहार वन कहाँ पर पाए जाते हैं? तो पश्चिमी घाट में ये सदाबहार वन पाए जाते हैं, ये आपको पता होगा। ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है और आएगा, ठीक है, आने वाले समय में भी। हरे पौधे सूर्य प्रकाश को किस में बदलते हैं? सूर्य के प्रकाश को। जैसे कि अभी हमने एक क्वेश्चन को दूसरे तरीके से आपसे बात की थी, तो ये सूर्य के प्रकाश को हरे प्लांट क्या करते हैं, रासायनिक ऊर्जा में बदल देते हैं, यानी कि प्रकाशीय ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदल देते हैं। बात करते हैं पर्यावरण किस किसी जीव के चारों ओर गिरे भौतिक और जैविक दशाएं एवं उनके साथ अंतःक्रिया को सम्मिलित करता है, ठीक है। तो ये परिभाषा किसने दी है? ये परिभाषा है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 की परिभाषा है दोस्तों ये, ठीक है ना। आगे देखेंगे, पहाड़ों पर काफी नमी और जल होता है, ठीक है, फिर भी पहाड़ों पर मरुद्भिद होते हैं, ठीक है, जो मरुद्भिद प्लांट होते हैं जैसे जीरोफाइट्स होते हैं वो होते हैं। इनका कहने का मतलब है पहाड़ों पर बहुत ज़्यादा मात्रा में काफ़ी नमी भी होती है, जल भी होता है, इसलिए वहाँ मरुद्भिद क्यों होते हैं? क्योंकि दोस्तों इसलिए होते हैं, जो पहाड़ होते हैं, पहाड़ इस प्रकार के होते हैं, ठीक है, जो भी पानी आता है या बरसात होती है तो वो क्या होते हैं, पहाड़ में ढलान से सीधे ऐसे नीचे बह जाता है पानी, है ना। तो सारा पानी जितनी भी बारिश हुई वो हुआ तो सारा पानी क्या हो जाता है, इनमें अटकता नहीं है, नीचे बह जाता है इस प्रकार से, ठीक है, तो रुकता नहीं है, बह जाता है। इस वजह से क्या होता है, पौधों के द्वारा इसको उपयोग में ये नहीं लाया जाता है, ठीक है। तो ये कारण है, ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक होगा। लोयस का पठार क्या है? ठीक है, तो लोयस का पठार दोस्तों क्या है, यह क्या है, पवनकृत है, ठीक है, पवनकृत है लोयस का पठार। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतत विकास निम्नलिखित में से किस संसाधन के प्रति संवेदनशीलहीनता दर्शाता है? तो प्राकृतिक संसाधन, सतत विकास, ठीक है, तो ये प्राकृतिक संसाधन के प्रति क्या करता है, संवेदनहीनता दर्शाता है। आगे देखते हैं, एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए है, तीस क्वेश्चन मैंने बता दिए हैं। वायुमंडल की वह कौन सी परत है जहां पर तापमान जो है सेम रहता है, बदलता नहीं है वायुमंडल की? तो दोस्तों इसका आंसर आप बताएंगे कि क्षोभ मंडल इसका आंसर होगा, इसका आंसर समताप मंडल होगा, इसका आंसर आयन मंडल होगा, या इसका अंदर क्षोभ सीमा होगी। ठीक है, इन चारों में से कौन सा उत्तर सही होगा? तो आंसर आप क्या करेंगे दोस्तों, कमेंट करेंगे। ठीक है, कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर क्या होने वाला है, और बाकी अगले सेट में हम इसका आंसर आपको देने वाले हैं। इसके बाद मैंने आपसे कहा था कि मैं आप लोगों को कुछ दूंगा यहाँ पर को, ठीक है, जो इम्पोर्टेंट डेट है पर्यावरण से संबंधित दिवस हैं जो, उनके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं विश्व आर्द्र भूमि दिवस। तो विश्व आर्द्र भूमि दिवस के बारे में अगर बात करें तो ये दो फरवरी को होता है। विश्व वन्यजीव दिवस तीन मार्च को होता है, बहुत महत्वपूर्ण दिवस है, याद रख लेना इनको। ठीक, नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय नदियों के लिए नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्यवाही दिवस तो ये चौदह मार्च को, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस इक्कीस मार्च और विश्व जल दिवस बाईस मार्च मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस बार एलटी के पेपर में आया था विश्व जल दिवस। ठीक है, उसके बाद विश्व मौसम विज्ञान दिवस, ठीक है, मौसम विज्ञान दिवस ये तेईस मार्च को, पृथ्वी दिवस मोस्ट इंपॉर्टेंट है बाईस अप्रैल, अंतर्राष्ट्रीय जैविक विविधता दिवस इंपॉर्टेंट बाईस मई को, ठीक है, ये बाईस मई को है। उसके बाद बात करेंगे विश्व पर्यावरण दिवस, ये तो खैर बच्चे बच्चे को पता होगा, पाँच जून इसका सही जवाब पर्यावरण दिवस। विश्व महासागर दिवस की बात करेंगे आठ जून को आएगा, और अंतर्राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन दिवस इक्कीस जून को, विश्व वर्षावन दिवस बाईस जून, विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस अट्ठाईस जून। ठीक है, तो ये कुछ महत्वपूर्ण दिवस हैं और हम आगे देखते हैं कुछ और भी हैं। ओजोन दिवस मोस्ट इंपोर्टेंट सोलह सितंबर है, हाल ही में मनाया गया था। ठीक है, और बात करते हैं विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस, तो 26 सितंबर को पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। विश्व नदी दिवस सितंबर का आखिरी रविवार, ठीक है, सितंबर का जो लास्ट रविवार आएगा उस दिन जो है विश्व आ, कौन सा दिवस मनाया जाएगा, नदी दिवस, तो इस महीने अब आने वाला होगा ये। बात करेंगे विश्व पशु दिवस, तो चार अक्टूबर को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय जलवायु कार्यवाही दिवस चौबीस अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व विश्व मत्स्य पालन दिवस इक्कीस नवंबर, याद रखना विश्व मत्स्य पालन दिवस इक्कीस नवंबर को। विश्व मृदा दिवस, ठीक है, मृदा दिवस जो है ये आपका पाँच दिसंबर को। अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस ग्यारह दिसंबर को मनाया जाता है। तो ये कुछ पर्यावरण से संबंधित दिवस थे जो बहुत महत्वपूर्ण थे आप लोगों के लिए, तो इसीलिए मैंने आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर कर लिए। तो दोस्तों ये आप लोगों के लिए मैं यहाँ पर क्वेश्चन लेकर आया था, जिसमें से मैंने आपको तीस क्वेश्चन वो दिए और एक होमवर्क का क्वेश्चन दिया। तीन क्वेश्चन इसमें रिपीट हो गए थे, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, नेक्स्ट सेट में इसका ध्यान रखा जाएगा। और यूट्यूब में आप हमें जो है DevBhoomi EDUCATION POINT के नाम से कभी भी सर्च कर सकते हैं, और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दोस्तों आ, वो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको हमारे चैनल पर मिल जाती हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को आप SUBSCRIBE कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन आप प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपको सारे अपडेट मिलते रहेंगे, ठीक है। तो नोटिफिकेशन बेल आइकन ज़रूर दबाना है आपने। उसके बाद जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं वो आपको सभी उसका नोटिफिकेशन मिल जाता है समय टू समय, ठीक है। तो हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद दोस्तों। इस वीडियो में इतना ही था, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आ, बाकी जो भी अगर आपको डाउट आते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। डिस्क्रिप्शन वीडियो का जरूर चेक कर लेना। धन्यवाद दोस्तों।